दोस्तों बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Bihar DELED एंट्रेंस एग्जाम को लेकर जो है कब से ऑनलाइन फॉर्म फिल करे जाएंगे, इसको लेकर जो है बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। सही और सटीक जानकारी के साथ जो ये वीडियो होने वाला है प्रॉपर हम आपको जानकारी बताएंगे कि Bihar DELED entrance exam 2024 admission के लिए कब से जो है फॉर्म फिलअप स्टार्ट होंगे। बहुत सारे लोगों का यही कमेंट आ रहा है कि सर जो कैलेंडर निकाला गया था बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा, तो ये कैलेंडर तो एक्सपायर हो गया, इसका मतलब क्या कि अब DELED का आवेदन नहीं स्टार्ट होंगे। तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है, Bihar DELED का आवेदन स्टार्ट होंगे, लेकिन ये कैलेंडर जो होता है ना फ्रेंड्स टेंटेटिव होता है, कभी भी इसमें जो है बदल हो सकते हैं, मतलब बदलाव हो सकते हैं। तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति जब कैलेंडर जारी किया था जनवरी माह में ही, तो ये बताया था कि हम DELED का एंट्रेंस एग्जाम जो है फॉर्म फिलअप जो है आपका करवाएंगे जनवरी मंथ में ही। यहाँ देखेंगे तो इन्होंने जो है बताया था कि राज्य के सभी DELED कॉलेजों में नामांकन हेतु संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए विज्ञप्ति प्रकाशन एवं आवेदन पत्र भरने की तिथि, यानी 10 फरवरी से लेकर सॉरी 10 जनवरी से लेकर 25 जनवरी तक जो है आपका आवेदन यहाँ पे होने थे। लेकिन ये जो एक्सपायर हो गया है डेट, आप सबको पता है। तो क्या अब आवेदन नहीं होगा? तो बिल्कुल होगा। मैंने आप लोगों को बताया था कि फरवरी के फर्स्ट वीक में या हो सकता है कि फरवरी के लास्ट वीक में जो है आपका यहाँ पे ऑनलाइन लिंक एक्टिवेट हो। तो फाइनली फ्रेंड्स वैसा ही कुछ हो रहा है, अभी मैं आपको अपडेट दिखाऊंगा, बिल्कुल ऑफिशियली अपडेट है। और यहाँ पे देखेंगे तो इसका जो एंट्रेंस एग्जाम का आयोजन है वो छः छः मार्च से बोला गया है, बारह मार्च तक कंडक्ट करे जाएंगे। अब दस जनवरी को आप फॉर्म भरेंगे, पच्चीस जनवरी तक आपका एंट्रेंस एग्जाम हो जाएगा, छः मार्च से बारह मार्च तक। तो देखिए इसमें भी बदलाव हो सकता है कि आपका एंट्रेंस एग्जाम में जो बदलाव है वो हो सकता है। तो ये भविष्य की बात है, कैलेंडर जो है भविष्य की बातें को बताता है, लेकिन उसमें हेर फदल भी हो सकता है, समझ रहे ना। तो समझते हैं कि क्या कुछ अपडेट आया हुआ है। देखिए ये देख सकते हैं, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने आवेदन मांगा, अंतिम तिथि 20 फरवरी निर्धारित की गई है। DELED में दाखिले के लिए दाखिले के लिए विद्यार्थी सात से ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। मतलब जो है DELED में जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसके लिए जो है यहाँ पे देखेंगे तो बोला गया कि सात तारीख से जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बहुत सारे लोग इस न्यूज़पेपर की कटिंग पे विश्वास करते हैं, बहुत सारे लोग इस न्यूज़पेपर की कटिंग पे विश्वास नहीं करते हैं। तो फ्रेंड देखिए यही अपडेट है, आप समझिए पहले चीज़ों को। अभी जो है इंटरमीडिएट का जो है यहाँ पे एंट्रेंस एग्जाम हो रहा है, सॉरी एनुअल एग्जाम हो रहा है, आप सबको पता है, बारहवीं बोर्ड की एग्जाम हो रही है बिहार बोर्ड की, और उसका एग्जाम जो है आप सबको पता है चलने वाला है छः सात दिन, एक फरवरी से स्टार्ट है, तो हमको लग रहा है सात या आठ को ख़त्म हो जाएगा। तो सात तारीख से यहाँ पे बोला गया कि आपका आवेदन जो है यहाँ पे स्टार्ट होंगे, और ये जो एडमिशन होता है वो बारहवीं पास पे ही होता है। तो इन्होंने जो है बोर्ड एग्जाम को लेकर जो है ये जो है डेट को पेंडिंग रखा था, और अब जो है फाइनली बोर्ड एग्जाम जैसे ही खत्म हो रहा है तो सात तारीख से लोग आवेदन जो यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं। अब आप लोग बोलेंगे सर कि ये हो सकता है कि पिछले साल का हो, ये भी हो सकता है, आपकी बात सही है। तो मैं आपको बिल्कुल प्रूफ के साथ दिखाना चाहूँगा। आप यहाँ पे देखिए, ये जो है आ, मैंने यहाँ से पेपर कटिंग को निकाला हुआ है। हिंदुस्तान का जो ऑफिशियली साइट है इकतीस जनवरी के डेट में भभुआ वाला जो पेपर एडिशन है पेज नंबर छः पे आप देखेंगे तो यहाँ पे इसकी जानकारी जो है छपी हुई थी। अब आप लोग बोलिएगा कि ये तो सही निकला, हाँ बिल्कुल सही न्यूज़ है, कोई दिक्कत नहीं है। DELED में दाखिले के लिए विद्यार्थी सात से ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे, तो बिल्कुल जो है सत्य और सही न्यूज़ है। तो यही न्यूज़पेपर का कटिंग हम यहाँ पे आपको दिखा रहे हैं। पढ़ते हैं क्या अपडेट है। तो देखिए, diploma in elementary education DELED में नामांकन के लिए छात्र छात्राओं से बिहार विद्यालय परीक्षा समिति सात फरवरी से ऑनलाइन आवेदन मांगा है। आवेदन करने की अंतिम तिथि बीस फरवरी निर्धारित की गई है। बिहार बोर्ड ने इससे संबंधित निर्देश उन शिक्षण संस्थानों को दिया है जहां इन्हें दाखिला लेना है। मतलब जो भी DELED कॉलेज हैं, डाइट कॉलेज हैं, उन सबको जो है ये लोग क्या कर दिए हैं, निर्देश जो है जारी कर दिए हैं कि सात तारीख से फॉर्म फिलअप स्टार्ट होंगे। आवेदन करने वाले छात्राओं की विभाग की ओर से परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा में सफल होने के बाद छात्रों का नामांकन होगा। डाइट के प्राचार्य संजय कुमार एवं शिक्षक राजकमल यादव ने बताया कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से नामांकन की प्रवेश परीक्षा ली जाती है। नामांकन के लिए आवेदन करने वाले छात्रों को इंटरमीडिएट एवं मैट्रिक से जुड़े अंक पत्र सहित शिक्षक प्रमाण पत्र एवं जाति आय निवास के साथ आवेदन करना होता है। नामांकन करने के बाद बिहार विद्यालय परीक्षा समिति छात्रों को Admit Card जारी करेगी। इसके आधार पर छात्र प्रवेश परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। पर, परीक्षा में पूछे जा सकते हैं एक सौ बीस प्रश्न। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया भी था कि जानकार बताते हैं कि परीक्षा भी ऑनलाइन ली जाएगी। इस परीक्षा में एक सौ बीस प्रश्न पूछे जा सकते हैं। सारे प्रश्न वस्तुनिष्ठ बहुविकल्प होंगे। परीक्षा में सामान्य हिंदी से पच्चीस अंक के क्वेश्चन रहते हैं, गणित से एक सौ सॉरी पच्चीस अंक के, विज्ञान से बीस, सामाजिक अध्ययन से बीस और अंग्रेजी से बीस, तार्किक एवं विश्लेषण क्षमता से दस अंक के आपके प्रश्न पूछे जाते हैं। परीक्षा में सफल होने के लिए न्यूनतम पैंतीस अंक लाना होगा। आरक्षण श्रेणी के अभ्यर्थियों को तीस अंक लाना होगा। इंटर वार्षिक परीक्षा में शामिल होने वाले जिनका परिणाम नहीं आया है वह भी DELED प्रवेश परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। हालांकि चयन के लिए उन्होंने इंटर परीक्षा में कम से कम पचास प्रतिशत अंक लाना होगा। आरक्षित श्रेणी के लिए पाँच परसेंट की छूट मिलेगी। तो ये चीज़ें हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है। मेन जो पॉइंट है वो क्या है कि सात तारीख से जो है बिहार DELED के लिए दाखिला के लिए जो एंट्रेंस एग्जाम होता है उसके लिए जो है आवेदन यहाँ पे स्टार्ट होने की संभावनाएं हैं। ये संभावनाएं मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये भी जो है एक शिक्षक संस्थान के द्वारा जो है जानकारी यहाँ पे निकल कर आ रही है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और ये न्यूज़पेपर पे थोड़ा सा हम भी कम विश्वास करते हैं, लेकिन आप मान सकते हैं कि सात तारीख से पूरे चांस है कि आपके जो आवेदन स्टार्ट होने की पूरी संभावना है। तो एक से दो दिन पहले विज्ञापन आपका जारी हो जाएगा या उस दिन भी विज्ञापन जारी होगा। तो जैसे इसका आवेदन स्टार्ट होगा हम एक प्रॉपर वीडियो लेकर आएंगे कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। फॉर्म भरने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी को समझाते हैं। फॉर्म भरने का जो एप्लीकेशन फी होता है नौ सौ साठ रुपया होता है। एस सी एस टी दिव्यांग के लिए सात सौ साठ रुपया एप्लीकेशन फी लगता है और जनरल ई बी सी बी सी के लिए नौ सौ साठ रुपया। अब यहाँ पे आपको जो है इंपॉर्टेंट जो डॉक्यूमेंट्स लगते हैं वो क्या लगते हैं फॉर्म भरने के लिए, तो आप देखेंगे तो बारहवीं कक्षा का प्रमाण पत्र अगर आपके पास अपीयरिंग है, मतलब दो हज़ार चौबीस में अगर आप जो है यहाँ पे मतलब एंट्रेंस एग्जाम दे रहे हैं और फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप जो है अपीयरिंग में जो है फॉर्म को भर सकते हैं, उसमें आपका जो है बारहवीं का प्रमाण पत्र नहीं मांगा जाएगा। अपीयरिंग मतलब क्या, जो कैंडिडेट्स 2024 में अभी बिहार बोर्ड का एग्जाम दिया है बारहवीं का, वो फॉर्म भर सकता है, लेकिन उनके पास मार्कशीट प्रमाण पत्र होगा नहीं, तो वो बाद में उनको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में लगेगा, अपीयरिंग वो चूज करके भरेगा। दसवीं क्लास का तो आपके पास होगा, वो आपको लगेगा अंक पत्र प्रमाण पत्र और निवास प्रमाण पत्र लगेगा, जाति प्रमाण पत्र S C S T B C E B C को लगेगा, ई डब्ल्यू एस को लगेगा, मोबाइल नंबर ईमेल आईडी लगेगा और यहाँ पे आपका आधार कार्ड भी लगेगा। इसके बाद से आपका जो है बोला गया कि 50% अंकों के साथ बारहवीं आप पास होने चाहिए और रिजर्व, रिजर्व कैटेगरी को 45% के साथ बारहवीं पास है तो वो फॉर्म को अप्लाई करें, जिसमें कि S C S T candidates यहाँ पे होते हैं। अब इसमें देखेंगे तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था कि निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, 120 मार्क्स के 120 क्वेश्चंस होते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपका जो है एग्जाम होता है, एमसीक्यू टाइप होता है, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है, ढाई घंटे का समय आपको यहाँ पे मिलता है क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। यहाँ पे जो Syllabus होता है आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी Syllabus भी बताया हुआ था आप लोगों को इससे पहले भी। और देखिए जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ होता है वो क्या रहता है आप यहाँ पे समझेंगे तो आपको पता चल जाएगा। एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ होता है फ्रेंड्स, आ, मतलब इस एंट्रेंस एग्जाम का, अगर आप इतना स्कोर करेंगे तो सेफ स्कोर माना जाता है। जैसे जनरल से आप आएंगे तो 75 से 80 मार्क्स आप लाएंगे तो वो सेफ स्कोर कहा जाएगा। ओबीसी से है तो 70 से 75 मार्क्स आपको लाना है, 120 में मैं बा-, बात कर रहा हूँ। और एससी के लिए साठ सौ पैंसठ और एसटी के लिए साठ सौ पैंसठ मार्क्स एक सेफ स्कोर माना जाता है कि आपका हाँ गवर्नमेंट कॉलेज यहाँ पे मिलेगा। गवर्नमेंट कॉलेज जब मिलेगा तो आपको जो फ़ी होता है बहुत कम लगता है। अगर आपका जो है अच्छा खासा मार्क्स नहीं आता है तो आपको प्राइवेट कॉलेज मिलता है और बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज जो है ना अच्छा खासा आपसे चार्ज करते हैं। और ये 2 इयर्स का कोर्स होता है तो आप सब देख लीजिएगा, गवर्नमेंट मिल जाएगा तो बल्ले बल्ले आपकी फ़ी बहुत मिनिमम कॉस्ट में आपकी यहाँ पे पढ़ाई हो जाती है। प्राइवेट मिलेगा तो थोड़ा कॉस्ट आपको ज़्यादा लगता है। ई डब्ल्यू एस के लिए 70 से 75 मार्क्स जरूरी है, विकलांग से 50 से 55 मार्क्स तक अगर आप लाते हैं तो सेफ स्कोर में आएगा, आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने की पूरी संभावना यहाँ पे रहती है। तो देखिए पूरे बिहार में ना दोस्तों 30 से पैंतीस हज़ार जो है यहाँ पे सीट रहती है। जी हाँ, पूरे बिहार में बात करें। और अगर आप जो है बारहवीं के जस्ट बाद DELED का यहाँ पे जो है फॉर्म भरते हैं तो आप जो है ना 1 से 5 के लिए जो है आप शिक्षक बनते हैं। अब DELED कर लेने के बाद जो है ना आपको एस्टेट का एक एग्ज़ाम दे, देना पड़ता है या बीटेट का एग्ज़ाम देना पड़ता है, ये भी आपको क्वालिफाई करना पड़ता है, तब जाके आप जो 1 से 5 क्लास के लिए शिक्षक आप जो यहाँ पे बन पाते हैं। अब DELED करने के बाद से अगर आप ग्रेजुएशन कर लेते हैं तो आप 6 से 8 के लिए भी टीचर यहाँ पे बन जाते हैं। और ये तो होता ही है DELED ग्रेजुएशन प्लस DELED अगर कोई है तो वो भी यहाँ पे। अब DELED करने के बाद ही अब बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हम ग्रेजुएशन भी कर रहे हैं और DELED में क्या हम एडमिशन ले सकते हैं, तो फ्रेंड्स जिस दिन आप पकड़े जाएंगे ना दोनों आपकी जो है यहाँ पे रद्द हो जाएगी। तो कोई एक ही कोर्स आप करिए, या तो DELED करिए या तो ग्रेजुएशन करिए।
अगर आप ग्रेजुएशन करके भी DELED करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। तो जो भी कैंडिडेट्स यहाँ पे मिनिमम क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ पास है पचास परसेंट मार्क्स के साथ वो फॉर्म को भरेगा, और एस सी एस टी से अगर कोई है उनका पैंतालीस परसेंट मार्क्स है तो फॉर्म को भरेगा, बिहार का निवासी होना चाहिए। अदर स्टेट वाले भी यहाँ पे फॉर्म को भर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये सारी जानकारी मैंने आप लोगों को दिया हुआ है ऑलरेडी एक दूसरे वीडियो में। अगर आप बोलेगा इस Syllabus के ऊपर वीडियो लाने के लिए तो हम प्रॉपर एक वीडियो लेकर आ जाएंगे, Syllabus क्या रहता है, और हम आपको जानकारी जो है नेक्स्ट की इसी वीडियो में प्रोवाइड कर देंगे Syllabus को लेकर। आई होप फ्रेंड्स आपको जानकारी समझ में आया होगा। जैसे इसका आवेदन स्टार्ट होगा आपको इसी वेबसाइट से जो है आवेदन स्टार्ट करे जाएंगे, तो मैं एक प्रॉपर वीडियो लेकर आ जाऊंगा कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है और कुछ बदलाव होता है उसके ऊपर भी हम आपको एक प्रॉपर वीडियो लेकर आ जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में जरूर शेयर करिएगा। और हाँ, टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, आप उससे जुड़िए, वहाँ पर मैं छोटी मोटी अपडेट भी शेयर करते रहता हूँ। मिलते हैं किस नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।